सवाल ये है कि आ, क्या सरकार को ये लगता है कि हम लड़कियों को एक पद यात्रा चाहिए अपने जस्टिस के लिए? क्या आ, बस एक रैली या चल पद यात्रा करने से हमें इंसाफ मिल जाएगा? एक ऐसा स्टेट जिसकी सीएम खुद एक महिला है, उनके साथ वहाँ पे अगर ऐसी चीज़ें हो रही हैं महिलाओं के साथ, तो क्या हम सेफ फील करेंगे वहाँ पे कभी भी?
एक साथ जवाब दीजिएगा।
जो भी हुआ, अक्यूज बोल रहा है कि आप मुझे कैजुअली कि आप मुझे हैंग कर दो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस बात से ये पता चलता है कि उसे पता है कि हमारा जस्टिस सिस्टम कितना स्लो है, कि उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तो हम कब तक ये ब्लेम गेम खेलेंगे और एक्चुअली जस्टिस लेंगे?
मेरा सवाल टीएमसी से है कि इतनी बड़ी इतनी बड़ी घटना के बाद जो टीएमसी और बंगाल पुलिस ने जो लिपापोती की कोशिश की है, उसके बाद मेरा आपसे मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आपको किसका डर है जो आप अपराधियों के खिलाफ कार्यवाही नहीं कर पाते?
सर आपने बोला कि
नीचे आ जाइए। हाँ नीचे आइए।
सर आपने बोला कि इनको ऐसे ऐसे एक्शन लेना चाहिए पश्चिम बंगाल वाले केस में।
हाँ नीचे आइए, आप लोग चले जाइए।
जब आईआईटी बीएचयू का केस हुआ था सर, तो एक्यूज्ड को अरेस्ट होने में दो महीने लगे थे, वो खुद बीजेपी आईटी सेल का मेंबर था। तो सर जब वो आपका खुद का था तो आपने इतना जल्दी एक्शन क्यों नहीं लिया? उसमें भी तो प्रोटेस्ट हुआ था।
नहीं, एक साथ, एक साथ सवाल नहीं,
अभी आ, हम लोग 78 इंडिपेंडेंस मनाए और इसमें हम विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं।
नीचे आइए।
अभी तक हमने क्या किया अभी?
ठीक है,
सर मेरा बहुत सरल सवाल है। जैसे हम बात कर रहे हैं यहाँ पर महिला सुरक्षा की, तो ना केवल बलात्कार बट ये जो आधी हत्या हो रही है, ऑनर किलिंग हो रही है, एसिड अटैक हो रहे हैं, तो हमारी सरकार इन महिलाओं की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित करेगी?
ठीक है, आखिरी के दो सवाल।
हाँ, आप, आप लोग जो ये बलात्कार के मुद्दे पे जो राजनीति नहीं, गंदी राजनीति खेल रहे हैं, ठीक है, इसे छोड़ के आप लोग इसके विरुद्ध, इसको रोकने के लिए कौन से ऐसे कदम उठाना चाहिए, इस पे आपको चर्चा करना, नहीं कि ये कि आपके बिहार में कहो, मैं भी बिहार से हूँ, हमें जस्टिस से ज़्यादा ये चाहिए कि हमें एक ऐसे नियम होना चाहिए पूरे देश में जो कि अगर बलात्कारी है तो उसे तुरंत एक ऐसा ये दे कि उसके लिए दूसरे आ, क्या कहते हैं लोगों के लिए ना वो एक एग्जाम्पल के तौर पे ये हो कि अगर मैं ये करूँ तो मुझे भी यही चीज़ मिलेगा।
हाँ, और इसीलिए जस्टिस इंपॉर्टेंट है। आइए, आइए,
सर जैसा कि आपने बताया कि संजय रॉय जो सिविक वॉलंटियर है, तो सर उन्हें पुलिस डिपार्टमेंट ही तो सिलेक्ट करता है सर, और पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर सिलेक्ट करने के बाद भी और उस पर चार डिवोर्स के केस फाइल है और वो पोर्नोग्राफी कंटेंट देखता है और ये सारी चीज़ें उस पर है, तो सर उस पर क्या कहना चाहेंगे? लॉ एंड ऑर्डर कितना खराब है कोलकाता पुलिस डिपार्टमेंट में?
ये आपने असल सवाल पूछा है।
सर मेरा सवाल बस इतना है कि अगर रेप जैसे सर ने अभी बोला रेप जैसे केस की आखिरी पनिशमेंट डेथ होनी चाहिए, तो हमारे ही देश में रेप जैसे केस को सुसाइड बोल दिया जा रहा है, राजनीति खेली जा रही है, तो हमें क्या करना चाहिए? वेट करना चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से कि हमें अब न्याय मिलेगा, या सालों वेट करना चाहिए कि हाँ अब न्याय मिले? और सर अगर मैं आप पर्सनली, मेरा सवाल आपसे, आप डिफेंड कर रहे हो इस रेप, अगर आपकी खुद की सिस्टर या डॉटर किसी के साथ, तो आप सर इस केस को डिफेंड करते हैं ऐसे?
देखिए, पहली बात तो ये कि ना,
ये रॉय जो था, जो आरोपी है इसमें, वो एक पॉलिटिकल अपॉइंटी है। सिविक वॉलंटियर्स कैसे अपॉइंट होते हैं ये आपको भी पता है। तो प्रश्न बहुत सीधा है और ये पहला नहीं है, वो रिपीट ऑफेंडर ऐसे इश्यूज में रहा है, बावजूद इसके क्यों उसे रहने दिया?
देखिए, सिविक वॉलंटियर का मामला काफ़ी दिनों से चल रहा है। वो एक उसमें बिल्कुल कंट्रोवर्सी रहा है कि उसे कैसे अपॉइंट किया जाता है, कितनी स्क्रूटनी की जाती है और क्या प्यूनिटिव एक्शन लिए जाते हैं। इस पे तो कोलकाता पुलिस को ज़रूर ध्यान देना चाहिए, ये तो मेरी भी समझ है। आपने बिल्कुल, मेरी बहन ने पूछा था कि ये जो रेपिस्ट है, जो जो, जो अभी पुलिस के गिरफ्त में, वो कहता है हंसते हुए कि मुझे फांसी में डाल दो, तो क्या उसे डर नहीं है? हमारे सिस्टम का आपने बिल्कुल सही कहा कि शायद उसके मन में डर नहीं है, शायद वो जानता है कि कोर्ट तो है। निर्भया के केस में हम भी हमने देखा कि कोर्ट शायद उन्हें काफी लंबा टाइम ड्रैग कर देगा और उसे फांसी नहीं मिलेगी। और सिर्फ केवल यही वजह है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है कि मांग है ममता बनर्जी का। आप ये ना समझें कि वो सड़क में उतर रही हैं, कोई ड्रामा कर रही हैं जैसा बीजेपी वाले कर रहे हैं, क्योंकि बीजेपी वाले खुद भी सड़क में उतरते हैं, वाम वाले खुद भी सड़क में उतर रहे हैं।
कांग्रेस वाले भी कह रहे हैं, कांग्रेस वाले भी कह रहे हैं।
तो मांग ये है कि आप जो आपके पास में ऑलरेडी अक्यूज्ड है उसके खिलाफ आपने क्या इमीडिएट एक्शन लिया, ये एक्शन जो है सीबीआई को लेना है और यही डिमांड ममता बनर्जी की है, क्योंकि आज चार्जशीट सीबीआई को फाइल करना है, trial speed day to day trial उनको करना है।
ठीक है, बीएचयू कांड, ठीक है। एक तो सीबीआई कब तक न्याय दिलाएगी, क्या आप डे टू डे हियरिंग कराएंगे, क्या हम उम्मीद करें कि जल्दी इसमें न्याय मिलेगा या सिर्फ पॉलिटिक्स में तेजी दिखाएंगे, वेट करेंगे कि मामला लोग भूले फिर देखते हैं। दूसरा, ये व्हाट अबाउटरी नहीं है, ये बच्चा भी पूछ रहा है, बीएचयू कांड में महीनों तक उस उनको वो मध्य प्रदेश में जाके काम कर रहा था, पूरी दबाने की कोशिश हुई थी
मैं दस सेकंड लेना चाहूंगा, फिर आपका भी जवाब दूंगा। एक बात तो है, ये उनको सुनने के बाद मुझे एक चीज तो समझ में आ गई कि महिलाओं की जिंदगी, बच्चियों की जिंदगी मुश्किल तो है। टी शर्ट छोटी है क्यों है, क्लेवेज दिख रहा है क्यों है, रात को अकेले घूम रही हो क्यों है, गाड़ी में कैब वाले के साथ अकेले हो क्यों हो, क्यों ऐसे अनजानों से बात कर लेते हो, क्यों ऐसे रेस्टोरेंट में बैठ के अकेला खाना खा लेते हो। दिक्कत तो है क्योंकि उन्होंने जवाब तो दिया, कहते हमने बेटी का पोस्टमार्टम का वीडियो रिकॉर्ड करके बाकायदा सबूत मिटा के दो हिस्सों में फाड़ के उसको उसके घर वालों को दे दिया। देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साहब, आपने शरीर दे दिया, ये बहुत बड़ी बात कर दी। यही मानसिकता है जो यहां पर लगती है। अब मैं बीएचयू वाले सवाल पर आता हूं आपके। मैंने जब शुरुआत में कहा था कि मुझे ऐसा लगता है, मैं ऐसा मानता हूं और ऐसा होना चाहिए कि किसी भी हाल में कैपिटल पनिशमेंट है, और इस तरह का दरिंदा जो ये कहता है कि आपको हैंग करना, हैंग, हैंग भी छोड़िए, अगर इस तरह के लोग हैं इनको तो कैस्ट्रेट करके उस हालत पर पहुंचा दीजिए जब तक खुद तक सुसाइड ना कर लें।
कि ऐसी चीजों पे सिर्फ इमोशंस को स्टर करके नहीं होगा कि उसके साथ ये कर दो वो कर दो। सवाल है कि कन्विक्शन हो और उसके बाद से पनिशमेंट मिले जो जिसका प्रावधान कानून में है, जो कानून में प्रावधान है।
जो प्रधानमंत्री चाहते हैं।
बिल्कुल कन्विक्शन होगा, सीबीआई इसीलिए इन्वॉल्व हुई है। वो वही राज्य है, आपको याद होगा, जो सीबीआई को घुसने के लिए भी आ, हंगामा करने लगते थे, धरने पर बैठ जाती थी ममता बनर्जी।
फिर से वही बात,
हम उसमें सबसे जल्दी इन्वेस्टिगेशन करेंगे और एक मिसाल पेश करेंगे इस देश के सामने कि हां,
फिर से वही बात।
कब करें?
अगर लोग चाहे, अगर एजेंसीज चाहे,
जल्दी का
ठीक
अगर सरकार चाहे तो इंसाफ हो
डेफिनेशन क्या है?
सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश,
सकता है। वो नहीं चाहते थे।
मैं शिवम जी से थोड़ा असहमत हूं, सारी बात कह गए, बीएचयू पे कुछ नहीं बोला, ये ठीक नहीं था।
मैंने बोला, सुना नहीं आप।
बीएचयू के जो घटना हुई ना, बेहद दर्दनाक घटना हुई थी, पिस्टल के नोक पर रात में एक आईआईटी की लड़की के साथ दो महीने रेपिस्ट गायब। किसी भी राज्य में हो, मेरी सरकार के राज्य में क्यों ना हो, हर बलात्कारी को सजा पुख्ता होनी चाहिए, फास्ट ट्रैक होना चाहिए, फास्ट ट्रैक कोर्ट।
सहमत।
निर्भया वाले मसले में भी दिल्ली में फास्ट ट्रैक कोर्ट हुआ, लेकिन क्या दिक्कत आई कि उसमें बहुत सारे पेच हैं ऐसे कि सात साल लग गई सजा होने में। छावला रेप केस में बरी हो गए तीनों के तीन। राज बल्लभ यादव बिहार में एक सरकार का मंत्री हुआ करता था, नीतीश कुमार सरकार ने उसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में प्रोसिक्यूट किया।
ठीक ठीक है, निर्भय
तो सरकार अगर मुस्तैद हो तो काम हो, या सरकार का पुलिस कलकत्ता में छिपा रही थी मसले को। ये पहली घटना नहीं है, पार्क स्ट्रीट रेप केस में भी यही कर रहे थे आप लोग, कोलकाता में ममता की सरकार।
योगिता जी, ठीक है, योगिता जी, कैसे होगा ये अपराधियों के मन में खौफ कैसे बैठेगा?
देखिए, बोलने से तो नहीं होगा, का, कार्य करने पड़ेंगे, जमीनी स्तर पर उतरना होगा। लगभग सत्रह वर्ष से तो मैं ही हमारी संस्था परी के थ्रू हम कर रहे हैं, बट हम तो एक छोटा सा ओशन इन द सी कह सकते हैं। पिछले एक महीने में दिल्ली दिल्ली और दिल्ली एनसीआर के एरिया से छह बच्चियों के बलात्कार और बर्बरता से रेप और मर्डर के घटनाएं हमारे हेल्पलाइन नंबर पर आए हैं, जहां हमारी टीम ने अटेंड किया। जहां आप सोचिए कितना इतना गंभीर मसला है, अगर हम उस चीज को देखते रहेंगे और राजनीति करते रहेंगे, हो सकता है मैं बोलने में थोड़ा मेरा ना हो और ना मैं तालियां बटोर पाऊं, पर काम में मैंने काम किया तो मैं अपने एक्सपीरियंस से बता दूं, मैं हाँ मैं यही बता सकती हूँ।
लेकिन योगिता एक सेकंड, चाहे वो निर्भया कांड हो जिसमें हम लोगों ने भी निर्भया की मां के साथ बहुत करीब से काम किया था, कुछ ऐसे रेप केसेस होते हैं जो प्रतीक बनते हैं और उसकी वजह से कानून में भी बदलाव हुए।
जी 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 जी
क्या ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है जब हम नए सिरे से इस देश के कॉन्शियंस को, उसकी अंतरात्मा को झकझोरेंगे? ये मेरा प्रश्न था।
जी, मुझे लग रहा है ये होगा, क्योंकि जिस तरह से हमने देखा निर्भया में एक मास मूवमेंट हुआ, क्योंकि वो मेडिकल फेटर्निटी थी, या अभी भी काफी लोग सड़क पर उतरे हैं और मैं देख रही हूँ वो वो फिर से जोश हम देख रहे हैं और मुझे लगता है ये चैनलाइज होके इस बार तो हमें लगता है कि ऐसा ऐसी जोत जगे या ऐसा कुछ हो कि एक भी बच्ची ऐसी दुर्दशा का शिकार ना हो। ये हमारी मनोकामना है और ये होना चाहिए और इसके लिए सबको लगना पड़ेगा। अभी किसी ने बहुत अच्छा सुझाव दिया कि हमें आर्ग्यूमेंट ना करके ये देखना है कि किस तरह से ऐसे केसेस रुके। अक्रॉस पार्टी बैठक होनी चाहिए, सबको सामने आना चाहिए। सीएम, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री ने तो कल बोला है, पर एक मीटिंग होनी चाहिए, ऑल हाई लेवल मीटिंग, जिसमें ये हो कि महिला सुरक्षा का आह्वान हो।
अच्छा ठीक है, छोट ठीक है, छोटा सा
विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आप मीटिंग की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि लोगों को मिलना चाहिए, बैठना चाहिए, बात करना चाहिए।
चीफ मिनिस्टर और एक्स चीफ मिनिस्टर लेवल के लोग लिखने को तैयार नहीं है ट्विटर पर। आप क्या बात कर रहे हैं अभी? अभी उत्तर प्रदेश की एक घटना में 12 साल की एक बच्ची का बलात्कार हुआ। बलात्कार होने के बाद उसके पेट में दर्द हुआ। जब वो डॉक्टर के पास गई तो वो पता चला कि वो दो महीने से प्रेग्नेंट है। उसको करने वाला एक मोइद खान समाजवादी पार्टी का नेता था। जब उस व्यक्ति के ऊपर ये बात आई तो समाजवादी पार्टी का ऑफिशियल स्टैंड ये था कि उस बच्ची का डीएनए टेस्ट कराओ, वो बच्चा उसका 12 साल की बच्ची जिसका बलात्कार हुआ, प्रेग्नेंट हुई वो, जब मामला पॉलिटिकल हुआ तो उसको यह कह दिया गया कि उसका डीएनए कराओ। कौन ठीक करेगा भाई? पॉलिटिकल बात आते ही तो ऐसा होना शुरू हो जाता है।
तो आप गिव अप कर देते हैं, फिर हम करते ही नहीं कुछ, ठीक है।
That's the reality भाई मैं नहीं कह रहा मैंने मैडम मैंने नहीं, मैंने मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे जी जी, मैंने लिखा भी, मैंने लिखा भी और सबको लिखा।
अगर आप कह रहे हो रियलिटी है कि ट्विटर पे लिखना ये इंपॉर्टेंट है, आप कोशिश की आपने, आपने कोशिश की, आप तो अभी आ, किसको लिखा, कौन से कौन से मुख्य, मैंने लिखी है सारी चिट्ठियां, सारे मुख्यमंत्री आपने लिखी है।
अब मैं मैडम भी आप आप क्या चाहते हैं? आप चाहती हैं मैं आपसे शाउटिंग मैच करूं?
आप बोल रहे होगा ही नहीं, आप तो अभी से ही नेगेटिव कर रहे हैं कि होगा ही
मुझे नहीं लड़ना आपसे।
चलिए ठीक है,
आप अपना जो भी रखना है आप
नहीं, ठीक है नहीं होगा, ठीक
इसी के साथ
रखिएगा, मैं आपको there is no point doing it.
है नहीं होगा। अगर ऐसे लोग प्रवक्ता इतनी बड़ी पार्टी के कह रहे नहीं होगा तो कैसे मान ले कि होगा, होगा ही नहीं।
मैंने कब कहा इनको? ये मुझे समझ में नहीं आ रहा इच्छी क्यों है।
आप नेगेटिव मत कीजिए, आप बोलिए मैं करूंगा, यही चाहते हैं हम, पॉजिटिव दिखाइए।
मैंने क्या कहा ऐसा जो मैंने कहा क्या ऐसा जो इनको बुरा लग रहा है? मैं समाजवादी की बात की है, इनको इतना परेशानी क्यों है?
अरे बोलो समाजवादी, फिर ले आए आप, फिर ले आए आप राजनीति को बीच में।
मैंने इनको कुछ भी नहीं कहा।
आप बोलिए समाधान क्या है, समाधान क्या है, समाधान क्या है?
मैंने कहा कि पॉलिटिक, अगर पॉलिटिकल, मैडम मैडम ये क्या है ये? What is this, what is she doing?
I am telling you,
मैंने आपसे क्या कहा?
चलिए इसी के साथ
आप मैं बोल रही हूँ समाधान दीजिए,
मैंने आपसे क्या कहा? मुझे समझ में नहीं आ रहा ये
कार्यक्रम का अंत करते हैं, ये उम्मीद
समाधान दीजिए।
समाजवादी का नाम आते ही इतना इचिंग क्यों है?
करते हुए कि
नहीं होनी चाहिए भाई।
हाँ है इचिंग, मेरा ट्विटर देख लीजिए, लिखा है समाजवादी के।
परिस्थितियां बदलेंगी, सिर्फ बोली नहीं बदलेगी, केस किसके राज्य में हुआ है इसकी वजह से।